नमस्कार साथियों, डॉक्टर उमंग खरना हुम्यूपेथि क्लीनिक के इस प्रोग्राम में स्वागत है साथियों आज का ये वीडियो डेडिकेटेड है उन माताओं के लिए जो अपने बच्चों को कहती है और तेज दिमाग हो जाए किसी तरह तो यहाँ वीडियो डेडिकेटेड है उनके लिए यहाँ वीडियो डेडिकेटेड है मेम्री लॉस के लिए टेंपरेरी शॉर्टर मेम्री लॉस के लिए जो थोड़ा बहुत बच्चों का कंसंट्रेशन और मेम्री के दिक्कत होती है यहां एक समस्या है जो बड़ी समस्या है आज कल कमप्रीशन का दौर है 99.5% नंबर वालों का तो दिल्ली इनुवेस्टी या दिल्ली के अच्छे कालिजों में एडिमिसन नहीं हो पा रहा तो उससे नीचे वालों कि आप क्या कहोगे 99.5% मैं देखता हूं कट आफ लिस्ट 99.6% 99.7% चली जाती है मैं अपने बच्चों के लिए भी चिंतित होता हूं यहां देखकर कि इस कमप्रीशन के दौर में जब हिंदुस्तान की आवादी 700 क्रोड से जादा पार कर गई है और एक बड़ी भयावा एस्टिती पैदा हो ग होगा यहां ग्रह यूद दामीर और गरीब के बीच में होगा क्योंकि स्थिती बहुत भयावा हो रही है और इस भयावा स्थिती से हम सब निपटने की कोसिस करते हैं और उस कोसिस का सबसे बड़ा दिकत होती है बच्चों पर प्रेसर यह हकीकत हम सब जानते हैं कि 99.9 अहीं कि 10 से 15 कारगर होमियोपैथिक दमाई जो आपको इस दिकत से निकाल देगे सबसे पहले साथियों चानल लेते हैं मेम मेमडी लॉस होता क्या है मेम लॉस साथियों दो तरह का होता है इक तो होता है पर्मनेंट जो की डिमेंशीय होता है जो कि अलग विषय है जो आज माल यह कार की चावी है, कार की चावी रहके कहां भूल गये, यह एक सिनेरियो है और कार की चावी किस काम आती है, यह भूल गये दूसा सिनेरियो है तो जो कार की चावी को कहां रख के भूले ये शॉर्ट टर्ण फॉर्गेटनेस है जो कि memory loss है और कार की चावी किस काम आती है कार खोलने काम आती कि किस काम आती यही भूल गए यहाँ डिमेंसी आए जो कि अलग भी से है तो हम लोग बात करेंगे कार की चावी कहां रखके भूल गए अगर यह सिकाइट आपको होती है हमें भी होती है अपने खाना सुरू करती दवा जिनको बेलोबा तो वो शौटर मेम्री लॉस है जो कि एक तनाव और काम के कारण है तनाव तो हम नहीं लेते लेकिन काम वास्तर में पांच लोगों काम अकेले करते हैं तो कहीं न कहीं वो थोड़ा सा प्रिसर दिमाग का है ठीक हो जाएगा तो यहाँ समस्या है तो यह होता है मेम्री लॉस चोगी शौटर मेम्री लॉस होता है इसके सिम्टम्स के विशे में आजाएं हमने एक लाइन में आपको सिम्टम एक्स्प्लेइन कर दिया चीज को थोड़े वक्त के लिए भूल जाना यहाँ ही इसका सिम्टम है जिसे बच्चा पढ़ाई करा भूल गया याज सब करता है एक्जाम जाते समय भूल जाता है तो यहाँ जो है यही सबसे बड़ा सिम्टम है जिस समस्या है कि हम लोग बात कर रहे है कॉस की बात करने साथियों कॉस इसके तमाम होते हैं इंप्रेशन होता है नीद नाना होता है इंजाइटी होता है वर्क ओवर लोड होता है स्ट्रेस होता है यह सारे इसके शॉर्टर मेम्री लॉस के कॉसे होते हैं हम आपको बताएंगे शॉर्टर मेम्री लॉस को ठीक करने की 15 कारगर होगे उपैथिक दवाएं जो आपके बच्चों को आपकी समस्या को जिससे ये लिए आप ने ये हम आपको बताते हैं होमियोपैथि में शौर्टर मेमडी लॉस को ठीक करने की 15 कारगर होमियोपैथिक दवाएं साथियों सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट विस है वही आता है जिससे वीडियो की शुरुआत हुई कि बच्चों की आदास कम जोर है बच्चे एक्जाम में याद तो करते हैं लेकिन सब भूल जाते हैं तो अगर यहाँ कंडिशन आपके बच्चे में है कि उसका मेमरी रिटेंशन कम हो रहा है पढ़ाई का रिटेंशन कम हो रहा है तो उसको ठीक करने की हमियोपैथि में बहुत कारगरदवा है बराइटा क का रेड लाइन सिम्टम है साथियों ड्वार्फिशने सब बोट बाडी एंड माइंड ये ड्क्टर हैनीमें साब ने कहा है जो कि हमियोपैथी के सब कुछ है मैं कहूंगा क्योंकि उनके बास से आज तक ना किसी ने कुछ लिखाए ना करा है उन्हीं की बात को तरोड और अगर उसके माइंड का डिवलापमेंट ना हो रहा हो तो भी बराइटा कार बहुत कारगर है आप इस दवा को देखके इसका मेजिकल इफेक्ट देखके अपने बच्चे को लाप पहुचा सकते हैं और उसके भविश को 99.9% वाला बनाने में मरत कर सकते हैं फिर साथिय इसको एक स्थिति आती है बड़ी पीक्यूलियर है लेकिन बहुत कॉमन है कि सेक्स्वाल एक्सेस के कारण मेम्री लॉस होने लगा वेक्टी ने बहुत ज्यादा जो है वो जब सेक्स्वाल एक्टिविटी इसम बहुत जादा इंडल्ज हो गया उसके आद उसकी बुद्ध दबाए एसिट फॉस्फोरिकम आप एसिट फॉस्थर्टी दो तो बून दिन में तीन बाल ले लें आपका जो यहां भूलने की आदत है जो की मैस्च्यूबेशन की एक्टिविटी के कारण या गलत एक्टिविटी के कारण हुई है वहां सब ठीक हो जाएगी और आप अमन इस्थिति आती है साथियों कि लिखते लिखते भूल गए कि क्या करना है तो अगर यहां इस्थिति आपके हो कि आप यह भूल जाएं कि अपने सेंटेंस को बीच में भूल जाएं तो उसको ठीक करने की होमियोपैथी में बहुत कारगर दवा है लैक के नाइनम आप सकते हैं जब बच्चा लिखते लिखते संटेंस भूला जा रहा है बीच में ही और मरीज एफसेंट माइंडेट है एफसेंट माइंडेट मतलब बात कुछ हो रहे ही सोच कुछ राएं तो अगर यहां इस्थिति है लैक के बहुत अच्छी दवा है शौर्ट टर्मेम्री ल अरिवार को और योग्य बनाने में अपनी मदद कर सकते हैं एक इस्थिति आती साथियों प्रिकुलर कि सुभा सुभा चीज़ों को भूल गए मौर्निंग टाइम में जब आप उठे तो आप चीज़ों को भूल गए तो अगर यहां इस्थिति आपने होती कि सुभा के वक यहां दिन में तीन बार ले ले इससे आपको जो सुभा सुभा उठके आपको जो यह memory loss forgetfulness की स्थिति आखाम हो जाएगी और आप अपने को बेहतर मैसूस करने लगेंगे एक साथियों forgetfulness की स्थिति आती है आपने देखा होगा कभी-कभी लोगों को अपने घर जाना वो घ घर से आगे निकल गए फिर उन्हें ऐसास होता है दस पंदा बीज सेकेंड बात वह वापस आते हैं या वह गलत मोड पर मुड़ गए अगर या स्थिति और साथी में इसको ठीक करने की हुम्योपैथी में बहुत कारगर दबा है और दबा का नाम है ग्लोनाइन आप ग्लो थर्टी लेकर अपनी फर्टिफुलनेश को और सकते है फिर साथी विए स्थिति और इसको डूके प्ति पूल गए क्या वोलना है या और है सब्सक्ति कि सब्सक्राइब करेंदच लेका हानों इसका-इसंश्चया स्थिति उनु 다घुसाओं में तो िसको ठीक करने लें आप देखेंगे कि आपकी यहां इस्टिती जो आप भीड में हैं कुछ बोलना चाह रहें और भूल रहें क्या बोलना है फिर दो मिनिट बाद 10 सेकंड बाद याद आया तो अगर वह पॉस्ट वाली इस्टिती आप में बन रही है तो कैने बिस इंडिका बहुत अच्छ की रवा है जो बच्के को प्लुक्ल स्मोदली अपना लेक्षा ॡिलेवर करने में मदद करेंगी उसको ठीक के पिर साथी हों एक कंडीशन ऑती है कि हर समें मरी डाउट में रहता है स्वाटर मेम ऱॉस होता है और के क्यारण के और। वह समें डाउट कंशूजन में रहता ह है तो उस इस्सिति को ठीक करने की हुम्योपैती में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है कैलेडियम कैलेडियम 30-22 दिन में तीन बार यदि आप लेते हैं उस कंडिशन में जब आपको मंद में डाउट हर चीज की दो बाते बनी जाएती होगा की नहीं होगा जाएंगे की नहीं जाएंगे आएगा की नहीं आएगा अगर यह डाउट की कंडिशन आपके दिमाग में है और आपके फॉर्गेट फुलने सिस्से आ रही है तो उसको ठीक करने की हुम्योपैती में बहुत कारगर दवा कैलेडियम है अब कैलेडियम 30-22 दूबून द तक याद ना रहने लगे वह इस्तिती हो आपको फॉर्गेट फुलनेस की शॉर्टर मेंब्री लॉस की यादाश कम होने की तो उस कंडिशन की बहुत अच्छी दवा है मेडो रिनम आप मेडो रिनम दो सो पावर की तीन खुराग पश्पश्मिट के फासले पर वीक्ली द लिया यहां इस्तिती उन इस्तितियों में बहुत अच्छी है जब बुजूर्ग लोगों में आप्टर 50-60 एक थोड़ा सा एपसेंट माइंड़नेस साती यह डिमेंशिया नहीं हो एक अलग बात है अगर छोटा मोटा चीजें भूलने की आदर शुरू होती है तो मेडो र बताया गया दूसरे वर भूल गये अगर यहां इस्तिती आपको ओफ शॉर्टर मेम्री लॉस में फर्गेट फुलनेस में तो उसको ठीक करने की होमियोपेथी में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है एलियंथस गैनुलोसा अलियंथस बहुत कारगर दवा है जब आ आप इसका दो दोगून थर्टी पावर में दिन में तीन बार लेकर स्वासला प्राप कर सकते हैं और अपने फर्गेट फुलनेस को कर सकते हैं फिर साथ यह कि स्थिती आदी कि ऐसा दिमाग चलाना पड़ा कि आदास कमजोर होने लगी ऐसा मरीश को महसूस होता है तो जब ओवर इग्जर्शन ऑफ माइंड के कारण आपको फर्गेट फुलनेस होने लगे तो इसकी हुम्योपैती में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है कालीफॉस फोरिकम कालीफॉस 6x पावर में हम दोग इसको डिप्रेशन और इंजाइटी में आप जानते होंगे लेक तो कालीफॉस 6x चरचर गोली इनमें दो बाल ले लें फोर टैप टू टाइम्स आप देखेंगे कि आपका मेमरी बेहतर होने लगी फॉर्गेट फुलनेस कम होने लगी फिर एक स्थिति आती है साथियों जब आपके फॉर्गेट फुलनेस है ग्यारतास आपकी टेंप्रे दिदी में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है इमरा ग्रेet इम्रा ग्रेषिया थार्टी पावर में दो दो बून दिन में तीन बार लेकर आप इस इस सिटी से निकल सकते हैं कि जिसमें आप लोगों के बारे में पर्सेप्शन अनहीं बना पा रहे हाला कि perception बनाना अच्छा नहीं है मैं इसके भिरोध में और हिंदुस्तान की एक बहुत बड़ी दिक्त है कि आदमी दूसरे के बारे में राय बड़ी जल्दी बना लेता है मतलब हो या ना हो तो perception बनाना गलत है लेकिन बनाने की छमता ना होना भी गलत है लेकिन मैं विंती करूंगा कि लोगों के बारे में जल्दी राय ना बनाए हो सकता है आपकी राय उनके बारे में गलत हो और एक व्यक्ति जो सही काम कर रहा है वो भी आपकी सोच में गलत है तो उसका तो बहुत कुछ चला गया तो किर्प्या करके इस चीज को थोड़ा सद्यान लें पिर साती हों एक कंडिशन आती है मेंडी लॉस के विशे में कि कंप्लीट मेंडी लॉस हो गया ना बच्चा जो है जब दोसरा प्रॉञा मेंडी लॉस हो रहा हैँ किसी बच्चे में बड़े में तो उसको ठीक करने की होमियोपैटी में बहुत कौरद दबा है काली काली ब्रोम थर्टी पावर में दो दो बून दिन में तीन बार ले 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 आप देखेंगे कि आपका शॉर्टर मेम्री लॉस है इस सिती का कि आप पूरा सब कुछ भूले जा रहे हैं आप केवल कोई बोला तो उसके पीछे ही रिपीट कर पा रहे हैं उसे सिती को ठीक करने क कि रवा काली ब्रोम है आप काली ब्रोम थर्टी दो दो बून दिन में तीन बार देकर लाप राप कर सकते हैं अपने बच्चे या कोई बड़ा हो सब को सही कर सकते हैं काली ब्रोम से एक बड़ी मज़़ार कंडिशन आती है साथियों कि व्यक्ति की आदास वो भूल गया दिन भर उसकी एक्टिवेट चलती रही और रात में जब सोया तो सपनों में वह बाते आने लगी हो सकता है कभी-कभी आपने एक्स्पियेंस किया हो या किसी ने कराओ हो हुमियोपैथी में इसकी बहुत कारगर जबा है समस्या वो खतम करने की फॉर्गेट फॉल इसको ख ड्रग ऑफ चॉइस है यहां दवा आपको ठीक करके सिंटम से निकाल के आपकी फॉर्गेट फॉलनेस को खत्म कर देगी फिर साती हो एक स्थिती आती है फॉर्गेट फॉलनेस की जो आपको इंबेसिलिटी यानि इडियोसी इडियोटिक रूप में ले जाती है मतलब समाज उसको बेवकूफी कहने लगता है इस तरह का एक परसेप्शन आ जाता है तो अगर एक लोगर डिगरी की इडियोसिटी होती है बह्त नहीं होती चो टी अप iç हल्की बेकूफी होती है लेकिन वह एक परसेप्शन बेकूफी का होता है तो अगर वहां सीलिटी है उसको भी करने कि हूंह इंट लिगरी की हुए और दवा का भी हाह का नाब है जिनकं-फॉस्फोरिकम अब निकंपश की अट द सट् को दूर करके आपको और ज्यादा कुसल और ज्यादा पहना और और ज्यादा मजबूत वारियर बना के आपको लड़ाई के जो इस संसार रूपी लड़ाई का मैदान है इसमें उतारें फिर एक इस्थिति आती है साथियों की बेक्ति आप फूलने की आप में एक इस्सिती पैदा हो रही हो और फिर आप लोगों से बात ही ना करना पसंद करें अगर आप लोगों से दूर दूर रहते हैं आपको पता है आप बात करेंगे तो आप चीजों को भूलेंगे अगर यहां एसास मेंटल आपको है तो इसको ठीक करने की और आपकी forgetfulness को खत्म करने की हुमियों पैती में बहुत कारगर दवा सलफर है आप सलफर वानियम की तीन खुराग पच-पच मिट के फासले पर वीकली ले लें आप देखेंगे कि आपका जो यहां लोगों से दूर रहने की कारण आपका भूलना की इस्तिती है वह इस्तिती भी ठीक होगी लोगों से दूर रहने का दिल भी नहीं करेगा लोगों में mix-up होंगे और अपनी बात को मजबूती से लोगों के सामने रखेंगे तो सलफर वानियम की तीन खुराख मच पर मिनिट के फासले पे ले लें आप ठीक हो जाएंगे फिर एक साथियों होती है फॉर्गेट फुलनेस की इस्तिती की अचानक भूल गए एक पल पहले याद था और एक ही पल में भूल गए अचानक वाला अगर सिंटम आप में जूरता है Sudden Onset जोड़ता है भूलने में बात याद है संटेंस बोलने है बात पूरी याद है आपको पता है आपको याद है आप बोलनेंगे लेकिन आप भूल गए बीच में तो अगर यहां एस्थिती हो तो इसको ठीक करने की होमियोपेथी में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है रोडोडेंडरॉन क्राइसिंथिमम रोडोडेंडरॉन थर्टी पावर में दो दो बून दिन में तीन बार आप ले लें आप देखेंगे कि यापका यह जो Sudden Onset है भूलने का यहाँ ठीक हो गया और आप अपने को बहतर महसूस करने लगे फिर एक साथी में स्तिती आती है बड़ी पीक्यूलिया कि मरीज उसके फॉर्गेट फुलनेस है पेशिंट उसके फॉर्गेट फुलनेस है और वहा कुछ हिस्सा बूला जा रहा है बात का जैसे कि 84 है 8 इसमें 8 इसको याद रहा चार वह बूल गया यह Lis Invest टी करने की होत्ती न but कार्गर दवा है इक वात है पेथी एक दवा की विधा है जो इस अस्तर तक आप ठीक कर रही है तो इसकी दवाय साथियों रस्टॉक्स आप रस्टॉक्स 1 एम की दिन में तीन बार दो दो भून ले ले आप देखेंगे कि यह जो आपके 84 में 4 भूलने वाली 84 में 4 फिगर भूलने वाले की जो आपकी मेंटल टेंडेंसिये वाँ खतम हो गई और आप ठीक हो गए फिर एक साथियों फर्गेटफुलनेस की स्टिति आती है कि आप बोलना कुछ चाहते हैं और बोल कुछ कए इसे वर्ड जो आप बोलना चाहते हैं वो ना बोलके कोई और वर्ड आपके मुझसे निकल गया तो अगर यहां इस्टिति आपके फर्गेटफुलनेस की है साथियों तो इसको भी ठीक करने के हुए उपएती में बहुत कारगर दबा है और दबा करना में इस्ट्रेमोनियम आप इस्ट्रेमोनियम दो सो पावर में दो दो बून दिन में तीन बार ले लें आप देखेंगे कि जो आप यह बोलना कुछ चाहरे हैं और बोल कुछ कए यहाँ जो कंडिसन है कि omits the right word and say the wrong word इस इस्टि को ठीक करके आपको forgetfulness की समस्रा से खत्म कर देगा है यह साथियों को दबाएं ती हुमियोपेथी में forgetfulness के लिए तो उमीद करते हैं आपको आपके परिवार को आपके बच्चे को और इस समाज को लाब देंगी दबाएं साथियों आपकी जानकारी के लिए थी कोई भी दबाब बिना कुसलती के सक्षे पूछे ना ले अगर आपके मन में query हो तो हमारे whatsapp नमबर 94-786 या notification panel में अपनी query लिग दे relevant सवालों का थोड़ा वक्त दीजिएगा वक्त कम होता है जवाब को सकता है देर से हो लेकिन आप तक जवाब पहुचेगा relevant बातों का जवाब आपको देने का पूरा प्रयास किया जाएगा साथियों अगर आपको यहाँ प्रयास पसंद आया हो तो वीडियो अबड़ का आपक करके चैनल को शेर कर ये और बेल्स नोटिफे przeciं बटन कि क्लिक कर के सबसे पहले सबसे नया वीडियो और आपका साथियों सात रहने साथ देने और साथ चलते रहने के लिए दंचड़Su कर दो कर दो झाल झाल लुप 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 लुप